जो प्राचीन नाट्य कला की कुछ विशेषता है और उसके साथ साथ आधुनिक या फिर पाश्चात्य नाटक की कुछ विशेषता जो है, दोनों को हम जो है यहाँ पर एक सम्मिलित एक रूप को जो है हम KONARK में देख सकते हैं। KONARK का अर्थ क्या है यहाँ पर? वो मंदिर का नाम है। या मतलब आज भी जो है अभी वहां पर जाएंगे उड़ीसा में तो यहाँ पर आप उस मंदिर को देख सकते हैं। मुख्य स्थापति मतलब क्या है पर प्रधान शिल्पी जो है यहाँ पर कौन है? विशु है। नमस्कार, मैं हूं Harshita, Hindi lecturer, Vidhyaashram college Mysore. आज हम MYSORE UNIVERSITY के IV SEM B.COM के HINDI पाठ्यक्रम से KONARK नाटक जो है उसे देखेंगे। KONARK नाटक को प्रारंभ करने से पहले उसकी जो लेखक है उनका परिचय यहाँ पर हम करेंगे। देखिए, प्रस्तुत नाटक है, लेखक है जगदीश चंद्र माथुर। क्या है उनका नाम? जगदीश चंद्र माथुर जी है। इनका जन्म 16 जुलाई 1917 में उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर के खुर्जा नामक गांव में जो है हुआ। बुलंदशहर के खुर्जा नामक गांव में जो है इनका जन्म होता है। इनकी प्रमुख रचनाएं भोर का तारा, KONARK, यादों का पहाड़, दस तस्वीरें, नरक कुंड में वास, जमीन तो अपनी थी, आधा पुल इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। फिर देखिए इनकी जो मृत्यु है वह 14 मई 1978 में हुआ। अभी इनकी जो प्रस्तुत नाटक KONARK आपके पाठ्यक्रम में जो रखा गया है, अगर उसके बारे में जानना है तो देखिए, श्री जगदीश चंद्र माथुर की KONARK नाटक उनकी अत्यंत सफल कृति है। उनकी कृतियों में अत्यंत सफल कृति ही KONARK नाटक है। HINDI में नाट्य कला की ऐसी सर्वांगपूर्ण सृष्टि विरल है। इसमें प्राचीन नवीन नाट्य कला का अत्यंत मनोरम सामंजस्य है। देखिए, नाट्य कला के सभी विशेषता जो है वो सभी जो है हम इस नाटक में देख सकते हैं। और एक यहाँ पर एक तो प्राचीन और नवीन नाट्य कला का अत्यंत मनोरम सामंजस्य जो है यहाँ पर हम देख सकते हैं। मतलब जो प्राचीन नाट्य कला की कुछ विशेषता है और उसके साथ साथ आधुनिक या फिर पाश्चात्य नाटक की कुछ विशेषता जो है, दोनों को हम जो है यहाँ पर एक सम्मिलित एक रूप को जो है हम KONARK में देख सकते हैं। और विषय निर्वाचन, कथा वस्तु, क्रम विकास, संवाद, ध्वनि, मितव्ययिता आदि सभी दृष्टियों से KONARK अद्भुत साफ सुथरी संतुलित कलाकृति है। देखिए सभी दृष्टि से, चाहे वो क्या है कथा वस्तु की दृष्टि से हो, क्रम विक्रम की दृष्टि से हो, या फिर संवाद की दृष्टि से हो, या फिर उसके साथ साथ विषय निर्वाचन की दृष्टि से हो, सभी दृष्टि से जो है KONARK एक अद्भुत साफ सुथरी संतुलित कला है, साफ सुथरी एक संतुलित नाटक है। देखिए यहाँ पर छोटे छोटे तीन अंकों के भीतर एक विराट युग के जीवन का स्पंदन कंपन गागर में सागर की तरह छलक उठता है। इन्होंने क्या किया है यहाँ पर एक विशाल समय का स्पंदन और क्रंदन को जो है मानो जैसे गागर में सागर भरने की तरह जो है इस तरह जो है कुछ नाटक की रचना जो है इन्होंने किया। यहाँ पर आप देख सकते हो क्या है, सिर्फ तीन ही तीन छोटे छोटे अंकों के अंतर्गत क्या है, विराट युग के जीवन का स्पंदन और कंपन और क्रंदन को सभी जो है उसमें यहाँ पर लाने की कोशिश जो है लेखक ने किया है। तो ऐसे में कैसा मालूम होता है, वो गागर में सागर की तरह जो है यहाँ पर मालूम होता है। अगर आप KONARK नाटक को देखेंगे तो बहुत ही छोटे सा नाटक जो है यहाँ पर लगता है। नाटक सिर्फ उसमें छोटे छोटे तीन अंक जो है उपक्रम के साथ हम देख सकते हैं, मगर उसमें जो विचार है एक विशाल युग का ही, एक विराट युग का ही यहाँ पर उसमें एक कहानी को जो है लाने की संपूर्ण एक सफल कोशिश जो है यहाँ पर लेखक ने किया है। यह एक ऐतिहासिक नाटक है, मतलब ऐतिहासिक घटना प्रधान नाटक है। देखिए तेरहवीं शताब्दी में उड़ीसा में जो है यहाँ पर तेरहवीं शताब्दी में उड़ीसा में राजा नरसिंहदेव के काल में जो है यहाँ पर एक KONARK सूर्यदेव का एक भव्य और विराट मंदिर KONARK जो बनाया गया था। और वहां पर अगर हम उसे आज देखने के लिए जाएंगे तो एक भग्नावशेष में उस मंदिर को अभी हम देख सकते हैं। तो वो क्यों उस रूप में है, इसी कथा पर आधारित और वहां की लोक कथा पर आधारित, मतलब वहां पर जो लोग कहते हैं क्यों यहाँ मंदिर जो है आज हम इस भग्नावशेष के रूप में इस मंदिर को देख पाएंगे, क्यों ऐसा हुआ करके वहां पर कुछ लोक कथा रहेगी। और ऐतिहासिक घटना प्रदान भी है, किस राजा ने इसे बनाया, क्यों ऐसे हुआ, सब कुछ एक इतिहास भी है इसका। तो ऐतिहासिक क्या है, घटना प्रदान कथा को रखकर, कहानी को रखकर लेखक ने क्या किया है, जगदीश चंद्र माथुर जी ने यहाँ पर एक नाटक KONARK नाटक की रचना जो है यहाँ पर की है। क्योंकि ये KONARK मंदिर के बारे में ही है, ऐतिहासिक प्रधान ही है, तो ऐसे में क्या है, नाटक का जो शीर्षक है वह भी KONARK करके ही रखा गया है। KONARK का अर्थ क्या है यहाँ पर, वो मंदिर का नाम है, या मतलब आज भी जो है अभी वहां पर जाएंगे उड़ीसा में तो यहाँ पर आप उस मंदिर को देख सकते हैं। वहां पर KONARK मंदिर एक भग्नावशेष में क्या है, एक सूर्य के मंदिर को जो है हम देख सकते हैं। तो वैसे क्यों हुआ करके वहां पर जो लोक कथा रहते हैं ना, तो उस लोक कथा में, मूल कथा में यहाँ पर ललित रस और करुणा रस प्रदान है। उसमें क्या है, ललित रस और करुणा रस प्रदान है। और यहाँ पर लेखक ने क्या किया है, इसमें रौद्र रस को प्रदान कर दिया है। देखिए शिल्पकला के बारे में है, किस तरह उस मंदिर को बनाने के लिए जो है शिल्पी जो है यहाँ पर वह कष्ट उठाता है और कितने प्रेम से जो है वह जो मुख्य शिल्पी रहता है उस मंदिर को बनाने में जो है यहाँ पर अपना श्रम जो है यहाँ पर डालता है। मगर बाद में किस तरह वह मंदिर जो है क्यों उस भग्नावशेष में आज है, वो सभी जो है बहुत ही यहाँ पर अच्छे से जो है यहाँ पर लेखक ने इस नाटक में लाने की कोशिश की है। तो ऐसे में क्या है यहाँ पर, यह एक ऐतिहासिक घटना प्रधान कथा है, इसे भी याद रखिएगा। और इस कहानी में क्या है, जिसका वर्णन जो किया गया है वह सूर्य भगवान का मंदिर है, इसे याद रखिएगा। और उसके साथ साथ KONARK का जो अर्थ है वो उस मंदिर का नाम है, सूर्य भगवान मंदिर का नाम है, वह याद रखिएगा KONARK. फिर उसके साथ साथ क्या है यहाँ पर लेखक का नाम भी जो है आपको अच्छे से याद में रखना है। तो थोड़ा सा तो यहाँ पर जानकारी जो है KONARK मतलब क्या है, KONARK नाटक के बारे में जो है पर थोड़ी सी तो जानकारी यहाँ पर हमने प्राप्त कर ली है। तो यहाँ पर नाटक को प्रारंभ करने से पहले यहाँ पर पात्रों का परिचय करना बहुत ही जरूरी है। देखिए मैं प्रारंभ में ही यहाँ पर नाटक की जो कथा वस्तु है वह मैं आपको नहीं बता रही हूँ, सिर्फ इतना यहाँ पर मैंने अभी आपको जानकारी दी है कि KONARK मंदिर को जो है तेरहवीं शताब्दी में नरसिंहदेव जो उत्कल नरेश था, उस समय क्या है वहां का जो राजा था उसने यहाँ पर उड़ीसा की जो मंदिर KONARK जो मंदिर है उसे बनाने के लिए किस तरह वह शिल्पी को कहता है, फिर कितने सालों में वह मंदिर बनता है, फिर उसके बाद वह मंदिर क्यों जो है वह मंदिर टूट जाता है, या फिर वह मंदिर को जो है आज हम भग्नावशेष में क्यों देख पा रहे हैं, बल्कि इससे पहले के समय में बनाए गए मंदिर आज भी अच्छे हैं, आज भी जो है उन मंदिरों को हम क्या है देख सकते हैं अच्छे से। वह मंदिर जो है अभी एक सुव्यवस्था में सुस्थिति में है वह मंदिर, मगर यहाँ मंदिर सबसे आखिर में बना गया, मगर फिर भी वह क्यों भग्नावशेष में है, यही जो है बात को रखकर जो है इस KONARK नाटक की जो एक कथा वस्तु है फिर कहानी जो है इसे रचा गया है। तो यहाँ पर देखिए पहले पात्र परिचय बहुत ही जरूरी है नाटक कहते ही, तो ऐसे में एक तो सूत्रधार जो है रहता ही है, फिर उसके बाद पहली वाचिका दूसरी वाचिका। देखिए सूत्रधार नरेटर, तो सूत्रधार फिर पहली वाचिका है दूसरी वाचिका है, तो ऐसे में उपक्रम उपसंहार उपकथनों के वृंद वार्तिक है ये सभी। ये सभी कौन है? उपक्रम उपसंहार और उपकथनों के वृंद वार्तिक। तो ऐसे में नेक्स्ट देखिए विशु धर्मपद। विशु जो है वह उत्कल राज्य का प्रधान शिल्पी है और KONARK का निर्माता। KONARK मंदिर का जो निर्माता है मतलब किसने बनाया है वह विशु है, वही मुख्य शिल्पी है। उत्कल राज्य का मतलब आज के उड़ीसा का क्या है, मुख्य शिल्पी है, प्रधान शिल्पी है, उस समय राजा के आस्थान में रहने वाला प्रधान शिल्पी। तो ऐसे में इसे याद रखिएगा अच्छे से। नेक्स्ट आता है यहाँ पर धर्मपद। धर्मपद एक प्रतिभाशाली युवक शिल्पी है। धर्मपद एक सोलह साल का लड़का है और वह भी एक प्रतिभाशाली युवक शिल्पी है। नरसिंहदेव उत्कल नरेश। देखिए ये सभी प्रमुख पात्र के अंतर्गत आते हैं, इन्हें अच्छे से याद में रखिएगा।
नरसिंह देव ही जो है उत्कल नरेश है और इन्होंने ही मंदिर को बनवाया है, याद रखिएगा। क्यों मैं ऐसे भी इतना डिटेल यहाँ पर आपको बता रही हूँ, क्योंकि वन मार्क के लिए जो है आपको कैसे भी प्रश्न पूछ सकते हैं। तो ऐसे में मल्टीपल चॉइस के लिए आपको पूछ सकते हैं कि KONARK मंदिर को किसने बनाया। बनाया जब आपको पूछेंगे तो आपको विशु को चुनना है। वही किसने बनवाया या फिर किस राजा ने बनवाया करके पूछेंगे तो नरसिंहदेव का नाम जो उत्कल नरेश है, मतलब उत्कल राज्य का नरेश मतलब राजा है, तो इसे याद रखिएगा, नरेश मतलब राजा। तो बनवाया करके पूछने पर नरसिंहदेव को चुनिए, वही बनाया करके पूछेंगे तो विशु को आपको चुनना है। नेक्स्ट है राजा राज चालुक्य उत्कल नरेश का महामात्य। देखिए नेक्स्ट आता है पर राजा राज चालुक्य, ये भी आ, क्या है पर प्रमुख पात्र के अंतर्गत ही आता है। ये उत्कल नरेश का महामात्य है। महा प्लस अमात्य महामात्य। महामात्य मतलब यहाँ पर प्रधान दीवान है या फिर मंत्री है। क्या है पर प्रधान मंत्री। तो ऐसे में इसे याद रखिएगा, अमात्य मतलब मंत्री है। यही महामात्य जो है इस कहानी में या फिर इस नाटक में जो है खलनायक का पात्र जो है निभाता है। खलनायक का पात्र जो है यहाँ पर निभाता है। जैसे आपको पता होगा कहानी हो या फिर नाटक हो तो उसमें क्या है, नायक है तो खलनायक रहता ही है। तो ऐसे में खलनायक का पात्र जो है राजा राजा चालुक्य यहाँ पर निभाता है। नेक्स्ट सौम्य श्रीदत्त, वह है विशु का मित्र और मंदिर का नाट्याचार्य। नाट्याचार्य मतलब नाट्य प्लस आचार्य, नाट्याचार्य मतलब नृत्य सिखाने वाला। देखिए यहाँ पर विशु का मित्र भी है ये सौम्य श्रीदत्त, विशु का मित्र भी है और उसके साथ साथ वह नाट्याचार्य भी है। मतलब उत्कल नरेश के आस्थान पर क्या है पर नृत्य सिखाने वाला जो है वह है। आप अभी क्या कह सकते हैं, डांस मास्टर भी यहाँ पर कह सकते हैं, तो नाट्याचार्य भी है। नेक्स्ट यहाँ पर राजीव, देखिए राजीव मुख्य पाषाण कोर्तक है। राजीव कौन है पर मुख्य पाषाण कोर्तक है। नेक्स्ट है यहाँ पर शैवालिक चालुक्य का दूत। देखिए अभी तक जितने भी पात्र हमने देखा ये सभी जो है यहाँ से लेकर यहाँ तक ये सभी पात्र प्रमुख पात्र के अंतर्गत आते हैं, इन्हें याद रखिएगा। देखिए क्योंकि अभी हम पात्र परिचय कर रहे हैं तो ऐसे में पात्र के जब बात आती है तो यहाँ पर दो बात है, एक प्रमुख पात्र और गौण पात्र करके। तो ऐसे में प्रमुख पात्र के अंतर्गत कौन कौन आते हैं यहाँ पर नायक, नायिका, नायिका मतलब हीरोइन, और उसके साथ साथ खलनायक, विलन, विदूषक या फिर उनके खास दोस्त मित्र सभी जो है यहाँ पर इसके अंतर्गत आते हैं, तो उन्हीं को अभी हम देख पा रहे। तो ऐसे में ये सभी प्रमुख पात्र है, इन सभी के नामों को और वो कौन कौन है इसे सबको जो है अच्छे से याद में रखना बहुत ही जरूरी है।
तो इसीलिए ये सभी प्रमुख पात्र के अंतर्गत कौन कौन आता है? विशु, धर्मपद, नरसिंहदेव, राजा राजा चालुक्य, सौम्य श्रीदत्त, राजीव। नेक्स्ट है यहाँ से जो है यहाँ पर गौण पात्र के अंतर्गत मतलब छोटे मोटे पात्र जो है आते हैं नेक्स्ट, उनको अभी हम देखेंगे। तो एक तो शैवालिक है जो चालुक्य का दूत है। शैवालिक मतलब यहाँ पर कौन है? चालुक्य, जो राजा राजा चालुक्य है, जो महामात्य है, उसका दूत ये शैवालिक है। नेक्स्ट देखिए महेंद्र वर्मन, नरसिंहदेव का रहस्याधिकारी। महेंद्र वर्मन मतलब यहाँ पर क्या है, वह एक रहस्याधिकारी है जो उत्कल नरेश है। उत्कल का जो राजा नरसिंहदेव है उसका यहाँ पर रहस्याधिकारी कौन है? महेंद्र वर्मन। वर्मा के लिए भी पूछ सकते हैं कि उत्कल नरेश का रहस्याधिकारी कौन है, वहां पर आपको विशु करके पूछ सकते हैं, चालुक्य करके पूछ सकते हैं, राजीव पूछ सकते हैं और महेंद्र वर्मन करके भी पूछेंगे। तो आपको किसे सेलेक्ट करके लिखना है आंसर? महेंद्र वर्मन को। महेंद्र वर्मन यहाँ पर एक रहस्याधिकारी है। नेक्स्ट है भास्कर, एक अन्य शिल्पी है। फिर उसके साथ साथ ये सभी अन्य शिल्पी ही है। कौन? गजाधर, प्रतिहारीगण, सैनिक। फिर गजाधर और भास्कर दोनों अन्य शिल्पी है, उसे छोड़कर नेक्स्ट प्रतिहारीगण, सैनिक, इनको भी हम देख सकते हैं। इसके बाद देखिए कुछ बातें जो यहाँ पर दी गई है। एक तो काल मतलब समय, यह जो एक क्या है नाटक, क्योंकि ये ऐतिहासिक घटना प्रधान कहानी है, मतलब इसकी जो कथा वस्तु है वह क्या है, ऐतिहासिक घटना प्रधान है, तो ऐसे में समय तो होगा ही। तो वो समय कौन सा है? ईसा 1260। वो समय कौन सा है? 1260, मतलब हम कह सकते हैं 13वीं शती के समय में जो है लगभग यह जो समय है उसका काल है, मतलब इस नाटक का समय को जो है वह 1300 ईसा है कह सकते हैं। तो ऐसे में प्रथम अंक देखिए स्थल भी जो है पर बताया गया है। प्रथम अंक जो है वह KONARK मंदिर में विशु का कक्ष है। स्थान कहाँ का है पर प्रथम अंक का जो स्थान है कहाँ घटित होता है वह प्रथम अंक, तो वह KONARK मंदिर में विशु के कक्ष में। विशु कौन है? प्रधान शिल्पी है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए द्वितीय अंक भी वही वही मतलब KONARK मंदिर में विशु के कक्ष में ही जो है दूसरा अंक भी होता है। तो ऐसे में प्रथम अंक और द्वितीय अंक दोनों जो है यहाँ पर विशु के कक्ष में, KONARK मंदिर के विशु के कक्ष में जो है यहाँ पर होता है। वही तृतीय अंक मंदिर के गर्भगृह से सटा अंतराल में होता है। तृतीय अंक जो है वह मंदिर के गर्भगृह से सटा हुआ। गर्भगृह मतलब क्या है? मंदिर में जहाँ पर भगवान की मूर्ति होती है, जहाँ पर भगवान की मूर्ति को रखकर पूजा की जाती है, उसी वही को जो है पर उसी बाग को जो है गर्भगृह कहते हैं। तो उसी से सटे अंतराल को मतलब उसी से लगा हुआ जो एक क्या है जगह होती है, वहां पर जो है तृतीय अंक जो है घटित होता है।
तो ऐसे में इस कहानी में क्या है, तीन ही अंक जो है हम देख सकते हैं। उपक्रम, उपकथन उन सबको छोड़कर, उपसंहार उन सबको छोड़कर जो है पर सिर्फ हम तीन ही अंक देख सकते हैं, प्रथम अंक, द्वितीय अंक और तृतीय अंक। देखिए कुल इतने पात्रों को जो है हम इस नाटक के अंतर्गत देख सकते हैं। तो ये रहा पात्र परिचय। अभी हम नाटक की शुरुआत करेंगे। मैं फिर से यहाँ पर आपको बता रही हूँ, कथा वस्तु संपूर्ण रूप में जो है पर मैंने आपको नहीं बताया ताकि आप में वो उत्सुकता जो है बना रहे, वो उत्सुकता जो है बना रहे कि क्या है अभी नाटक में आगे क्या होने वाला है, ऐसा क्यों हुआ, वह कौन है। तो ये सभी उत्सुकता जो है जब आप में रहेगी तभी वो जो नाटक है इंटरेस्टिंग रहेगा और आप बहुत ही अच्छे से और प्रेम के साथ जो है उसे जान पाएंगे। तो नाटक के शुरुआत में देखिए यहाँ पर पहला उपक्रम है, झीने अंधकार में KONARK के खंडहर की हल्की झलक दिख पड़ती है। सम्मिलित वाद्यों का स्वर उस संगीत की अंतिम ध्वनियां ऐसी है जैसे सागर की लहरों का अनवरत ना थकने वाला सृष्टि का व्यंग्यमयी वेदना से परिपूर्ण रुदन हठात संगीत रुक जाता है। देखिए अभी पहले उपक्रम के बारे में अगर हम देखेंगे तो देखिए यहाँ पर क्या है, अभी ये सूत्रधार जो है यहाँ पर वो बताता है कि अभी जीना अंधकार है, मतलब अभी पहले उससे पहले यहाँ पर स्टेज जो है, क्योंकि यहाँ नाटक है, नाटक मतलब रंगमंच पर ही उसे खेला जाता है तभी वह सार्थक होगा, है ना। हर एक नाटककार नाटक को इसीलिए लिखेगा ताकि वह रंगमंच पर खेला जाए। क्या है वह अभिनेताओं द्वारा, अभिनेता मतलब एक्टर्स, अभिनेताओं द्वारा जो है यहाँ पर क्या है वह रंगमंच पर खेला जाए और उससे जो है उसे लोग देखे, सिर्फ सुने नहीं, सिर्फ पढ़े नहीं, वह लोग जो है देखे, वो ज्यादा जो है पर क्या लगता है प्रभावशाली होता है। तो ऐसे में लेखक जो भी बात यहाँ पर अपनी जो एक उद्देश्य रहता है, वो जो भी एक बात जो है वह पाठकों तक पहुंचाना चाहता है ना, वो नाटक के जरिए और भी अच्छे से जो है इफेक्टिव रहता है, वो और भी अच्छे से उन्हें क्या है उसके इनके दिल को जो है वह छू सकता है। तो इसीलिए यहाँ पर पहले वो जो रंगमंच है, वो जो स्टेज रहता है वो किस तरह रहता है, वहाँ का वातावरण किस तरह रहता है, ये सब का वर्णन यहाँ पर करते। तो जीने अंधकार, जीने मतलब यहाँ पर बहुत ही एक हल्का सा अंधकार है, छोटा अंधकार है, तो ऐसे में KONARK के खंडहर की हल्की झलक उसमें दिख पड़ती है। तो ऐसे में KONARK जो है अभी मानो खंडहर ही बन गया है, मैंने कहा ना आपको पहले ही भग्नावशेष में उसे हम देख सकते हैं करके। तो ऐसे में क्या है उसके खंडहर को जो है देख सकते हैं हल्की एक प्रकाश में। तो ऐसे में सम्मिलित वाद्यों का स्वर, एक तरफ सम्मिलित वाद्यों का, सभी तरह के वाद्यों का जो इंस्ट्रूमेंट, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट रहते हैं उन सबका जो एक स्वर जो है सुनाई पड़ता है। उस संगीत की अंतिम ध्वनि ऐसी होती है जैसे सागर की लहरें। देखिए पर उस आ, जो ध्वनि, अंतिम ध्वनि तक वो संगीत ऐसे चलता रहता है मानो क्या है, जैसे सागर की लहरें जो अनवरत है और जो ना थकने वाला, अनवरत है और ना थकने वाला। ना थकने वाला मतलब यहाँ पर अपने आपको समझ में आ गया, वही अनवरत मतलब क्या है, कभी ना रुकने वाला, कभी ना रुकने वाला, कभी ना थकने वाला और सृष्टि की व्यंग्यमयी वेदना से परिपूर्ण रुदन। क्या है, मानो वो संगीत ऐसे चलता है कि ये कभी ना रुकने वाला हो, ये कभी ना थकने वाला हो, किस तरह सागर की लहरें। बाद में वो किस तरह एक एंड तो होता ही है ना, उसके लहरें का आ, क्या है, एक सीमा तक आकर जो है वह रुक जाती है ना, तो वैसे ही क्या है बाद में उसके अंत में जो है एक रुदन, एक हठात संगीत जो है फिर रुक जाता है। एक रुदन, उसमें एक क्या है, एक क्रंदन जो है वह रहता है। रुदन मतलब यहाँ पर क्या है, एक परिपूर्ण रुदन, एक क्रंदन, एक दुख जो है उसमें होता है। फिर संगीत रुक जाता है क्षण भर के लिए, पूर्ण मौन और निविड़ अंधकार। फिर उसके बाद वो संगीत रुकने के बाद क्षण भर के लिए, अभी भी वो खंडर दिख रहा है स्टेज पर, मतलब वो स्क्रीन डालकर रहते हैं, तो ऐसे में क्या होता है, फिर क्षण भर में एक अंधकार, निविड़ अंधकार मतलब घना अंधकार। अभी देखिए झीना अंधकार था मतलब वहां पर थोड़ा सा ही अंधकार था, हल्का सा अंधकार था, वही यहाँ पर नेक्स्ट देखिए निविड़ अंधकार मतलब एक घना अंधकार जो है वहां पर छा जाता है। फिर अंधकार को चीरती हुई प्रकाश की मंद रेखा तीन आकृतियों को ज्योतित कर देती है। फिर उसके बाद उस घने अंधकार में क्या है, तीन आकृति मतलब तीन लोग आकर स्टेज पर जो है रुक जाते हैं। तो उन तीन लोगों पर प्रकाश जो है वहां पर पड़ता है, जैसे स्पॉटलाइट कह सकते हैं, तो प्रकाश जो है उन पर पड़ता है। कौन है, मंच के एक सिरे पर अग्रभाग में खड़े हुए सूत्रधार। मंच के एक सिरे पर अग्रभाग में कौन खड़ा है, सूत्रधार, नरेटर जो है पर खड़ा है। और दो वाचिका है, मतलब दो वाचिकाएं मतलब उसको पढ़कर बताने वाले। तो ऐसे में अथवा वाचक भी जो है हो सकते हैं। सूत्रधार रंगीन पगड़ी, लंबी चपकन जो है और अंग वस्त्र जो है पहना है। सूत्रधार क्या पहना हुआ है, क्या है यहाँ पर, रंगीन पगड़ी पहना हुआ है, एक लंबी चपकन और अंग वस्त्र जो है वह पहना हुआ है। लंबी चपकन मतलब बंद गले वाला एक लंबा जो कुर्ता है हम कह सकते हैं। क्या है, एक लॉन्ग कुर्ता या फिर लंबा वाला कुर्ता जो घुटने के नीचे तक जो आता है, तो वह एक लंबा वाला कुर्ता, बंद गले वाला कुर्ता जो है उसने पहना हुआ है, रंगीन पगड़ी पहनी हुई है, एक क्या है पर अंग वस्त्र जो है उसने पहना है। फिर वाचिकाएं लहंगे और ओढ़नियां जो है पहनी हुई है। वाचिका है जो है वह लहंगे पहनी हुई है और ओढ़नियां जो है वह पहनी हुई है। यदि वाचक है तो वो भी जो है पगड़ी, धोती और छोटी चपकन पहन सकते हैं। ये सभी जो है यहाँ पर इंस्ट्रक्ट कर रहे हैं। अगर आप जो ये नाटक है उसे अगर प्ले करने वाले मतलब रंगमंच पर खेलने वाले हैं, लोगों को दिखाने वाले हैं, तो किस किस का जो वस्त्र है वो किस तरह रहना चाहिए, कब कौन आएगा कब कौन जाएगा, ये सभी जो है यहाँ पर नाटक में रहता है। तो ऐसे में उसके बारे में यहाँ पर बता रहे। तो इसके बाद देखिए क्या होता है, वो तीनों आकर खड़े हो जाते हैं। कौन है, अभी लंबी चपकन पहने, रंग बिरंगी पे जो पगड़ी है वह पहने हुए, अंगवस्त्र पहने हुए एक जो सूत्रधार है वह अग्रभाग पर बीच में खड़ा हुआ है, फिर दो वाचिकाएं खड़ी हुई है। तो ये रहा सिचुएशन, अभी वहां पर कैसा है माहौल। फिर उसके बाद देखिए यहाँ पर पहली वाचिका, पहली वाचिका नन्ही लहर से देखिए, दूर वह खंडहर सोता है, पूर्वी सागर के तट पर सुनाती अगणित अतक लहर, लोरिया जिसको निशी वासर, रेत की सेज संजोए क्लांत, मौन वहां खंडहर सोता है। यहाँ देखिए पहली वाचिका जो है नाटक प्रारंभ होने से पहले ही क्या है वो एक जो माहौल है वह यहाँ पर उसके बारे में बताती है। तो क्या है एक नन्ही लहर से आ, क्या है एक धीमी आवाज में वो कहती है कि दूर वह खंडहर सोता है। वह खंडहर कौन है यहाँ पर आप देख सकते हैं, क्या है वह खंडहर, KONARK मंदिर है, इसी को ही खंडहर करके यहाँ पर कहा गया है। तो ऐसे में दूर वहां खंडहर सोता है, पूर्वी सागर के तट पर सुनाती अगणित अतक लहर। देखिए अगणित मतलब जिसे गिना नहीं जा सकता, अतक मतलब कभी ना थकने वाला। तो ऐसे में क्या है पूर्वी सागर पर, पूर्वी सागर के किनारे में उसके तट पर जो है क्या है एक खंडहर जो है मतलब KONARK मंदिर जो है मानो वह सो रहा हो, बरसों से सो रहा हो। ऐसे में क्या है, क्या है यहाँ पर मानो वो जो लहर है सागर के लहरें ही जो है उसे लोरिया जो है सुना रही है। अगणित मतलब सागर की लहरों को कोई गिन सकता है, नहीं गिन सकता। और अथक मानो ऐसा लगता है कि वो कभी थकते ही नहीं। कैसे क्या है यहाँ पर सागर की लहरें आते ही रहते हैं ना, किनारों तक आकर वहां कैसे टकराते रहते हैं किनारों से। तो ऐसे में ऐसा लगता है कि इसीलिए देखिए अगणित अथक लहर लोरिया जिसको निशिवासर, मानो लगता है कि वो तो पूर्वी सागर के तट पर किनारे में KONARK मंदिर है, खंडहर से वहां सो रहा है करके कह रहा है, क्योंकि वो अभी भग्नावशेष में इसीलिए सो रहा है करके ऐसे कहा गया है। फिर उसके बाद देखिए लोरिया मानो वह लहरें ही लोरिया गाकर जो है उसे सुला रही हो। निशी वासर, निशी मतलब निशा, निशा मतलब रात्रि मतलब रात, वासर मतलब वासर मतलब बासर, बासर मतलब दिन, रात दिन। निशी का अर्थ है निशा, निशा मतलब रात, वासर मतलब बासर मतलब सुबह। रात दिन जो है वह जिस पूर्वी सागर के तट पर, सागर मतलब समुद्र के तट पर जो ये KONARK मंदिर स्थित है, तो वहां पर मानो लगता है बरसों से जो है वहां सो रहा है और सागर की लहरें ही क्या है यहाँ पर उसे लोरिया गाकर सुला रही है। रेत की सेज संजोए क्लांत, देखिए रेत की सेज संजोए, रेत मतलब मिट्टी, क्या है यहाँ पर, जो सागर के किनारे पर जो मिट्टी रहती है वहां पर मानो उसी को ही सेज बनाकर, देखिए रेत को ही, वो जो मिट्टी रहती है ना उसी को ही सेज बनाकर, क्लांत मतलब क्षीण काय, क्लांत का अर्थ यहाँ पर क्या है, क्षीण काय। तो ऐसे क्षीण काय मौन वहां खंडहर जो है सोता है। क्षीण काय वाला जो खंडहर है मौन होकर मानो बरसों से सो रहा है ऐसा लगता है। देखिए कितनी कलात्मक ढंग से, कितनी काव्यात्मक रूप से यहाँ पर अभी वो KONARK मंदिर का जो परिचय है वहां करा रहे हैं। प्रारंभ में ही उसे खंडहर कर दिया, कह दिया, क्योंकि बरसों से वह खंडहर के रूप में ही, मतलब भग्नावशेष में ही है। तो ऐसे में सो रहा है और उसे क्या है, सागर के किनारे जो है लोरिया गा रही है, रेत ही उसके लिए क्या है, शैया है, ऐसे कुछ यहाँ पर बताकर वो हम जो प्रारंभ है करते हैं। नेक्स्ट देखिए दूसरी वाचिका। अभी पहली वाचिका ने ऐसा कहा, अभी दूसरी वाचिका क्या कहती है, आकुल तरंग, सांझ का सोने सा बादल, डूबते सूरज की बेकल, सांस सा चंचल पर निश्चल, अधूरे सपने सा अभिराम, कौन वहां खंडहर सोता है। थोड़ा विराम, मंद और करुण वाद्य स्वर। और फिर देखिए अभी दूसरी का क्या कह रही है, आकुल तरंग से, मतलब बहुत ही आकुलता के साथ, व्याकुलता के साथ वहां क्या कहते हैं, सांझ का सोने सा बादल है। अभी क्या है, सांझ मतलब शाम के समय में किस तरह सुनहरा बादल जो है छाया होता है, डूबते सूरज की बेकल, सांस सा चंचल पर निश्चल। देखिए चंचलता भी है और निश्चलता भी है। एक तो किस तरह यहाँ पर सूरज डूबते समय वो सुनहरा माहौल जो है यहाँ पर आसमान में हम देख सकते हैं, मानो सुनहरा बादल ही जो है छा गया ऐसा लगता है। तो ऐसे में क्या है यहाँ पर सांस सा चंचल भी है पर निश्चल भी है। अधूरे सपने सा अभिराम, कौन वह खंडहर सोता है। अधूरा सपने की तरह यहाँ पर वहां कौन खंडहर जो है सो रहा है। मानो इस तरह जो है पर दूसरी वाचिका पहली वाचिका को पूछ रही है कि यहाँ पर क्या है, पहली वाचिका कहती है कि बरसों से खंडहर सो रहा है, तो वह कौन कौन सा खंडहर है, वहां कौन सा खंडहर है जो सो रहा है, इस तरह यहाँ पर वह पूछती है। नेक्स्ट देखिए सूत्रधार गंभीर मंत्र हिल्लोल। लेकिन एक दिन, बहुत दिन हुए वह सपना पूरा हुआ था, 700 वर्ष पहले की बात। उड़ीसा प्रदेश में परम पराक्रमी महाराज नरसिंह देव का राज्य है और उनका मुख्य स्थापति है महाशिल्पी विशु, जिसने एक के बाद एक चार अद्भुत मंदिरों का भुवनेश्वर में निर्माण किया। फिर भी राजा की कामना और शिल्पी की साधना पूरी ना हुई। देखिए पहली वाचिका यहाँ पर KONARK को जो है पर खंडहर कहकर उस मतलब वो बहुत ही सालों से सो रहा है करके वह कहती है। फिर उसके बाद दूसरी वाचिका कौन है वो सो रहा है ऐसे समय में भी करके वह पूछती है। फिर उसके बाद उसके बाद क्या होता है, फिर सूत्रधार कहता है गंभीर स्वर से, गंभीर स्वर से वह क्या है कहता है कि लेकिन एक दिन, बहुत दिन हुए वह सपना पूरा हुआ था, 700 वर्ष पहले की बात है। अभी जिस खंडहर की बात वो कर रहे हैं, कौन सो रहा है करके कह रहे हैं ना, तो वो तो बरसों से सो रहा है, मगर अभी क्या है एक दिन की बात है जब यह मंदिर बन रहा था उसका वर्णन जो है, या फिर ये मंदिर बनने की पहले की भी बात जो है वह कहता है कि बहुत दिन है वह सपना पूरा हुआ था, 700 वर्ष पहले की बात है। कितने साल? 700 वर्ष, 700 इयर्स जो पहले की बात जो है वो कहानी अभी ऐसे कहानी जो है शुरू करते हैं। उड़ीसा प्रदेश में देखिए, उड़ीसा प्रदेश में पराक्रमी महाराजा नरसिंहदेव का राज्य है। 700 वर्ष की पहले की बात अभी वहां शुरू कर रहे हैं, वो जो कहानी है अभी यहाँ पर शुरू हो रही है। तो ऐसे में 700 वर्ष पहले जो है राजा पराक्रमी नरसिंहदेव जो है वो उड़ीसा राज्य में जो है उसका शासन चल रहा था। तो ऐसे में उड़ीसा राज्य का उत्कल नरेश जो है उसे कहा जाता था और उनका मुख्य स्थापति है महाशिल्पी विशु। देखिए विशु बहुत ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है, नरसिंहदेव और विशु। मुख्य स्थापति मतलब क्या है पर प्रधान शिल्पी जो है यहाँ पर कौन है? विशु है, जिसने एक के बाद एक के बाद एक लगातार 4 मंदिरों का निर्माण जो है कर दिया। निर्माण करवाया किसने? राजा नरसिंहदेव ने। किया किसने? महाशिल्पी विशु ने। ये अकेला ही नहीं कर सकता, मगर क्या है और भी सहायक शिल्पियों को रखकर और भी कर्मचारियों को रखकर जो है उसने मंदिरों को बनाया। तो ऐसे में 4 मंदिर लगातार कहाँ पर? भुवनेश्वर में जो है वह निर्माण करते हैं। फिर भी उनको तसल्ली नहीं मिलता है। फिर भी जो है यहाँ पर देखिए किस तरह राजा की कामना और शिल्पी की साधना पूरी ना हुई। फिर भी राजा की कामना एक जो इच्छा है, इच्छा है उसके मन में, और फिर उसके साथ साथ शिल्पी की जो साधना है वह पूरा ही नहीं हुआ। तो ऐसे में आगे देखिए, और अब फिर पूरा ही नहीं हुआ, फिर अब देखिए वहां महाशिल्पी विशु की निकरी हुई कला का अभूतपूर्व चमत्कार, भगवान सूर्य का जगमगाता हुआ पुण्यधाम KONARK. अब किसकी बारी है? 4 मंदिरों को लगातार बनाया, 4 मंदिरों को निर्माण जो है लगातार करके, फिर अब भी जब भी उनको तसल्ली ना मिली तो ऐसे में राजा और विशु है जो प्रधान शिल्पी है, उन दोनों ने मिलकर अभी क्या है KONARK मंदिर को जो है बनाने की योजना की। अब तक लगभग KONARK मंदिर बन भी गया है।
देखिए यहाँ पर बारह साल जो है, बारह सालों तक जो है यहाँ समय लिया एक KONARK मंदिर बनाने के लिए, बारह साल तक। और उसमें बारह सौ से भी क्या है, बारह सौ से भी ज्यादा कर्मचारी या फिर शिल्पियों का परिश्रम जो है उसमें है। प्रधान शिल्पी विशु है, मगर ये अकेला तो उतना बड़ा भव्य मंदिर का निर्माण जो है नहीं कर सकता, शिल्पी है ना ये भी। तो ऐसे में बारह सौ कर्मचारी और शिल्पियों का जो है सहायता लेकर, उतने सारे लोगों को रखकर जो है विशु ने जो है वह मंदिर बारह साल समय लेकर जो है उसे पूरा करने में लगा। फिर ऐसे में राजा भी जो है उसको जो भी सहायता चाहिए, जो भी यहाँ पर क्या है उसकी जिम्मेदारी जो है उसने उठाया। तो ऐसे में अभी क्या है, जब उनकी क्या उनको तृप्ति नहीं जो है मिलती है, चार मंदिरों के निर्माण के बावजूद उनको जब तृप्ति नहीं मिलता है तो फिर जो है अभी वो KONARK मंदिर का निर्माण करने लगते हैं। देखिए, और अब करके महाशिल्पी विश्व की निखरी हुई कला का अभूतपूर्व चमत्कार, मानो वो क्या है कलु कला की जो है अभूतपूर्व है और चमत्कारी मंदिर ही कह सकते हैं। इतनी सुंदरता से उस मंदिर को बनाया गया है, इतने अच्छे से उसमें कलाकारी जो है पर उन पत्थरों में हम देख सकते हैं। तो ऐसे में वह किस भगवान का मंदिर है? सूर्य भगवान का जगमगाता हुआ पुण्य धाम है, KONARK है। पूर्वी सागर के तट पर उदित हो रहा है बारह सौ शिल्पियों और मजदूरों की बारह बरस की लंबी साधना और कठोर मेहनत के बाद। देखिए अभी क्या है यहाँ पर, पूर्वी सागर के तट पर उदित हो रहा है। और फिर उसके साथ साथ बारह सौ शिल्पियां, कितने बारह सौ शिल्पियां, ये सभी याद रखिएगा, एक अंक के लिए पूछ सकते हैं। कितने शिल्पियां जो है यहाँ पर उन्होंने काम किया मंदिर बनाने में, या फिर कितने शिल्पियों का परिश्रम लगा, बारह सौ। और उसके साथ साथ बारह बरस की लंबी साधना, कितने सालों में मंदिर को पूरा किया गया करके भी वन के लिए पूछ सकते हैं, बारह साल, पंद्रह साल, दस साल, पांच साल। तो बारह बरस मतलब बारह सालों तक जो है उस मंदिर को यहाँ पर पूरा करने के लिए उतना समय लगा। फिर बारह सालों की और उसके साथ साथ बारह सौ कर्मचारी या फिर शिल्पियों की साधना जो है कठोर मेहनत के बाद जो है यहाँ मंदिर अभी क्या है बना है। तो ऐसे में देखिए विश्व की विराट कल्पना साकार हो चली है। हाँ, विराट कल्पना देखिए, तो ऐसे में लगभग बन गया है मंदिर, बारह साल हो चुका है। तो ये जो स्टोरी है कहाँ का है, अभी बारह साल होने के बाद की स्टोरी है, मतलब मंदिर को बना दिया गया है, अभी सिर्फ क्या है यहाँ पर उसे आचरण में लाने का समय है, थोड़ा सा कलश बिठाना है, मतलब और थोड़ा सा जो है यहाँ पर काम बाकी है, उतना ही लगभग मंदिर बन गया है। तो ऐसे समय की कहानी जो है यहाँ पर इस संदर्भ में जो है कहानी का प्रारंभ, मतलब कहानी मतलब नाटक ही है, मतलब उस कथा की जो प्रारंभ है यहाँ से शुरू होता है।
तो अब देखिए विशु की विराट कल्पना अभी साकार हो चली है। विशु कौन है? प्रधान शिल्पी है। तो उसकी जो विराट कल्पना है, देखिए कोई भी कलाकार हो, चाहे मंदिर बनाने के लिए हो या फिर क्या है कोई भी कला हो, चाहे कोई पेंटिंग हो या फिर कुछ भी हो, कलाकार को बनाने से पहले एक कल्पना जो है यहाँ पर करनी पड़ती है, है ना। उसके दिमाग में पहले से उसका चित्र जो है बना रहता है। तो वो जो विराट कल्पना है, कल्पना करके रखता है वो, है ना। तो वो जो विराट कल्पना है अभी साकार हो उठा है, क्योंकि पूरा हो गया है। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं वो जो रथ के आकार में है, देखिए यहाँ पर KONARK मंदिर, पाषाण का एक विशाल रथ। देखिए पाषाण मतलब यहाँ पर क्या है? पत्थर। पाषाण मतलब पत्थर है, मतलब सिर्फ और सिर्फ पत्थरों से बना हुआ एक विशाल मंदिर है। वो भी कैसे बना है? किस आकार में बना है? रथ के आकार में। इसे भी याद रखिएगा। KONARK मंदिर किस आकार में है? रथ के आकार में। इसे भी अच्छे से याद में रखिएगा। सूर्य की जो रथ रहता है, सात घोड़े वाला जो सूर्य का एक रथ रहता है, तो उसी आकार में, रथ के आकार में। यहाँ पर आप क्या है, जो चक्र है वह सभी देख पाएंगे यहाँ पर, है ना। रथ के आकार में जो है यहाँ पर वह मंदिर बनाया गया है। सैकड़ों गज लंबी चौड़ी है, जिसकी पिष्ट दुर्ग प्राचीर से वृहद है, जिसके बारह चक्र और गिरी से विपुल है, जिसके सात भव्य घोड़े। देखिए पर कैसे उसका वर्णन जो है कर रहे हैं, उस मंदिर का वर्णन। मतलब अभी जिस रूप में यहाँ पर हम देख रहे हैं वो सिर्फ भग्नावशेष है, वो टूटा हुआ मंदिर जो है अभी हम जो देख पा रहे हैं। मगर सोचिए जब वो मंदिर को पूर्ण रूप से बनाया गया था तो वह मंदिर कितना भव्य रहा होगा, तो उसी का वर्णन यहाँ पर कर रहे हैं। तो ऐसे में पाषाण से पत्थर से बना हुआ एक बहुत ही विशाल रथ है। फिर सैकड़ों गज लंबी चौड़ी है, जिसकी पिष्ट मतलब वो क्या है, सैकड़ों गज लंबी और चौड़ा है। फिर उसके साथ साथ दुर्ग प्राचीर से वृहद है, जिसके बारह चक्र। देखिए यहाँ पर आप चक्र देख पा रहे हैं ना, कुल इस रथ में बारह चक्र थे। यहाँ पर एक दो तीन यहाँ पर आप इस चित्र में देख पा रहे हैं। तो कुल जो है बारह चक्र जो है वह दुर्ग से भी, दुर्ग प्राचीर से भी बहुत ही वृहद है, बड़ा है करके देखिए इस तरह वह कहते हैं। फिर और गिरी से भी विपुल, दुर्ग मतलब यहाँ पर क्या है, फोर्ट, दुर्ग मतलब फोर्ट। तो ऐसे में गिरी से विपुल है जिसके साथ भव्य घोड़े, दुर्ग से भी मतलब यहाँ पर फोर्ट से भी क्या है, पर बहुत ही बड़े बड़े जो है एक एक चक्र है उसके। फिर उसके साथ साथ यहाँ पर देखिए गिरी से भी, गिरी मतलब क्या है, पर्वत, पर्वत से भी क्या है, विपुल है, और उसके साथ भव्य घोड़े, पर्वत से भी बहुत ही बड़ा है उसके, मतलब जो भी सात घोड़ा जो है एक साथ रथ, मतलब पहले रथ रहते हैं ना, सात घोड़े रहते हैं, फिर उसके बाद उसके पीछे रहता है। इस आकार में जो है पर मंदिर को बनाया गया था। और मंदिर के भीतर है एक अनोखा चमत्कार, सूर्य भगवान की ज्वाज्वल्यमान मूर्ति। देखिए ऐसे एक सूर्य के रथ के ही आकार में सात घोड़े हैं, बहुत ही बड़े बड़े घोड़े घोड़े हैं जिसे पत्थर से बनाया गया है। फिर उसके पीछे रथ जिसे भी जो है यहाँ पर क्या है, यहाँ पर बारह चक्र है, बारह चक्रों से बना हुआ बहुत ही विशाल आकार। ये सभी जो है उसके वर्णन के लिए, मतलब वह कितना जो वृहदाकार में जो है एक विशाल आकार में उस रथ को जो है पाषाण से मतलब पत्थरों से बनाया गया था। तो ऐसे में उसके भीतर गर्भगृह में मंदिर में जो है एक अनोखा चमत्कार सूर्य भगवान है की मूर्ति है। ज्वाजल्यमान मतलब क्या है पर ज्वाजल्यमान का अर्थ है प्रकाशमान, प्रज्वलित होता हुआ एक चमत्कारी सूर्य भगवान की मूर्ति। वो भी कैसे है, चुंबक पत्थर के आकर्षण से निराधार शून्य में लटकी हुई है। हाँ, विराट कल्पना साकार हो चली। तो अभी ये सभी जो है यहाँ पर सूत्रधार ही कह रहा है, नरेटर ही ये सभी नरेट करके अभी बोल रहा है, सिर्फ वो बोल रहा है। तो ऐसे में देखिए अभी क्या है, बहुत ही बड़ा एक विशालाकाय वृहदाकाय क्या है यहाँ पर एक मंदिर है। वो मंदिर पत्थरों से बना हुआ है और वह रथ के आकार में है, सात घोड़े हैं, बारह चक्र है। और ऐसे में गर्भगृह में मंदिर के अंदर जो है सूर्य भगवान की क्या है मंदिर है, तो सूर्य भगवान की मूर्ति है, वो भी कैसे है, जाज्वल्यमान। जाज्वल्यमान मतलब बहुत ही प्रकाशित होता हुआ एक क्या है, एक चमक जो है उसके चेहरे पर है, प्रकाशमान एक मूर्ति कैसे खड़ा है, निराधार खड़ा है। देख सकते हैं यहाँ पर निराधार और शून्य में जो है लटकी हुई है, मतलब नीचे भी कुछ नहीं ऊपर भी कुछ नहीं है, सिर्फ एक मूर्ति ही बीच में जो है पर लटकी हुई है, वो भी कैसे, चुंबक पत्थर के आकर्षण से। देखिए मंदिर के गर्भगृह के ऊपर एक चुंबक पत्थर रहता है बीच में, चुंबक पत्थर के आकर्षण से क्या है यहाँ पर जो मूर्ति है वह बीच में ऐसे ही जो है सूर्य भगवान की मूर्ति को हम देख सकते हैं। सिर्फ इमेजिन कीजिए आप वह दृश्य कितना सुंदर क्या है पर मोहक जो है रहा होगा उसी समय में। आज तो टेक्नोलॉजी बहुत बढ़ गया है, छोड़ दीजिए आज की बात छोड़ दीजिए, सात सौ साल पहले तेरहवीं शताब्दी में ही ऐसे अगर कुछ क्या है बनाना है मंदिर तो कितना कठिन है, या फिर कितना यहाँ पर क्या है चमत्कारी ही शब्द यहाँ पर सही प्रयोग उन्होंने किया है। चमत्कार रूप से मानो वह भगवान जो मंदिर मंदिर की मतलब सूर्य भगवान की जो मूर्ति है उस मंदिर में वहां लटक रही है, किसके, चुंबक पत्थर के आधार पर। तो सच में आज विश्व की जो एक विराट कल्पना थी वहां साकार हो चली है करके यहाँ पर कहते हैं। कौन है सूत्रधार।
तो इस तरह मंदिर के बारे में कहते हुए अभी आगे देखिए सूत्रधार क्या कहता है, लेकिन मंदिर का शिखर पूरा होना बाकी है, सारे उत्कल की आंखें KONARK पर है। मगर ऐसे एक समय में जब लगभग क्या है यहाँ पर मंदिर बन ही गया है, तो ऐसे में सिर्फ मंदिर का एक शिखर जो है पूरा होना बाकी है, ऊपर के हिस्से पर शिखर जो है वह पूरा होना बाकी है। सारे उत्कल की आंखें KONARK पर है, तो ऐसे में सभी की आंखें KONARK पर ही टिका हुआ है। कब उसका शिखर पूरा होगा, कब उसका शिखर पूरा होगा और कब वहां मंदिर प्रचलित में आएगी, तो ये सभी जो है यहाँ पर सबकी नजरें, मतलब उत्कल उस समय में उत्कल राज्य में सभी लोगों की न-, चाहे सामान्य प्रजा से लेकर राजा तक सभी लोगों की जो नजरें है उस पर टिकी हुई है। कब उस पर केसरी पताका फहराएगी, देखिए कब उस पर केसरी पताका जो है फहराएगी, ये भी इंपॉर्टेंट है आपको, क्यों मैं इतने डिटेल में आपको बता रही हूँ, यहाँ पर सप्रसंग व्याख्या के लिए भी पूछ सकते हैं, ये सेंटेंस आपको दे, दे सकते हैं कि कब उस पर केसरी पताका फहराएगी। तो किसने कहा है, ये सूत्रधार ने कहा। किस संदर्भ में कहा, अभी वहां KONARK मंदिर के जो परिचय है वहां कर रहे हैं, उसकी तारीफ कर रहे हैं, तो उस संदर्भ में जो है वो ऐसे कहते हैं। सभी उस समय उत्कल के सभी लोगों की जो है मन में यही है, अ, एक, अ, क्या है इच्छा है कि कब वह मंदिर पूरा होगा और कब उस पर केसरी पताका जो है फहराएगी। कब, कब। मौन संगीत क्षणिक उठान के बाद बंद हो जाता है। प्रकाश की रेखा सूत्रधार और वाचिकाओं पर से हटकर बीच मंच पर पड़ती है। सूत्रधार और वाचिकाओं का प्रस्थान, खंडहर की झलक लुप्त हो जाती है और उसके स्थान पर देखिए अभी क्या है, अब तक सूत्रधार ने इतना बताया, मतलब KONARK मंदिर का जो परिचय है वह कराया है, और ऐसे में फिर कब कब करके कहकर वह मौन हो जाता है। फिर एक संगीत जो है क्षणिक उठान के बाद फिर एक संगीत जो है वह चलता रहता है, वो क्षणिक मतलब सिर्फ एक क्षण में उठान के बाद फिर वह भी बंद हो जाता है और प्रकाश की रेखाएं सूत्रधार और वाचिकाओं पर से हट जाती है। फिर क्या होता है, प्रकाश जो है मतलब जो उन पर जो एक स्पॉटलाइट पड़ा रहता है सूत्रधार और वाचिकाओं पर, उनसे हट जाता है। वहां हटते ही सूत्रधार वाचिकाएं जो है वहां से चली जाती है। देखिए यहाँ पर वाचिकाओं का प्रस्थान, प्रस्थान मतलब वहां चले जाते हैं, प्रवेश मतलब एंट्री, प्रस्थान मतलब एग्जिट, तो वो सभी चले जाते हैं, मतलब रंगमंच से वहां चले जाते हैं। फिर खंडहर की जो झलक लुप्त हो जाती है। देखिए एक स्क्रीन रहता है, है ना, स्टेज पर एक स्क्रीन रहता है, वो सीन कौन सा रहता है उस रिलेटेड जो है पर एक सीन रहता है। तो ऐसे में खंडहर के रूप में अभी जो मंदिर जो दिखा रहे हैं वह भी लुप्त हो जाता है। और फिर करके उसके स्थान पर करके यहाँ पर बताया गया। आज के लिए इतना ही। इसके बाद क्या होता है, अभी तक ये सिर्फ उपक्रम है।
देखिए अभी तक ये सिर्फ उपक्रम है कि क्या है, अभी सूत्रधार नरेटर जो है आता है, आकर KONARK मंदिर के बारे में वहां बताता है। उससे पहले वाचिकाएं कहती है, अभी वो सिर्फ अभी फिलहाल वो किस हाल में है करके वाचिकाएं कहती है। क्या है वहां खंडहर जो है सोता सो रहा है बरसों से करके। तो ऐसे में उसके बाद सूत्रधार जो है वह कहता है कि वह खंडहर कैसे बना, मतलब उससे पहले की बात जो है 700 साल के पहले की बात जो है वह कहता है कि नरसिंहदेव और जो विशु है प्रधान शिल्पी, वो दोनों मिलकर एक समय में क्या है भुवनेश्वर में लगातार 4 मंदिरों का निर्माण कंटिन्यूअसली करते रहते हैं। तब भी उनको तृप्ति नहीं मिली तो वो क्या करते हैं, पूर्वी सागर के तट पर जो है, किनारे पर जो है एक KONARK मंदिर को, सूर्य भगवान के मंदिर को बनाने की एक तय जो है करते हैं, बात तय करते हैं। फिर उसके बाद वहां मंदिर बनता भी है लगभग। तो उसके बाद यहाँ पर सिर्फ शिखर जो है बिठाना बाकी है। तो इतना सब कुछ कहकर क्या है यहाँ पर सूत्रधार और वाचिकाएं चले जाते हैं। आगे से क्या है नाटक शुरू होता है, एक्चुअली पहला अंक जो है वह शुरू होता है, जिसे हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। धन्यवाद।